दोस्तों मैं शिवम स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shivam tutorial में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं NSP Scholarship Bihar, यानी कि बिहार स्टेट का जो स्कीम था NSP Scholarship, दोस्तों इसी से रिलेटेड हम बात करने वाले हैं। दोस्तों बिहार में Scholarship ये पहले मिल रहा था और ये फ़िलहाल नहीं मिल रहा है, Scholarship में स्कैम हुआ है। और दोस्तों इसी से रिलेटेड हम बात करने वाले हैं, ये कब से स्टार्ट होने की उम्मीद है और इसमें स्कैम कैसे हो गया। दोस्तों हम आपको बता दें कि जो Scholarship है वो सबसे पहले किसे मिलता है, तो ये Scholarship Bihar के जितने भी engineering, medical, polytechnic, B B Ed, D Ed और जितने भी तरह के प्रोफेशनल कोर्स करने वाले स्टूडेंट थे उन सारे स्टूडेंट को ये Scholarship दिया जाता है। दोस्तों उसके बाद है कि क्या जो स्टूडेंट मतलब एलिजिबल होंगे उन्हीं को मिलेगा। तो एलिजिबल कहने का मतलब है कि सारे स्टूडेंट को मतलब योग्य माना जाता था और सबको दे दिया जाता था, यानी कि सबको जितना एडमिशन हो गया सबको मिलता था। दोस्तों इसमें ना कोई एग्ज़ाम होता था, ना कोई मेरिट लिस्ट होती थी, बस आप Scholarship के लिए आवेदन करो और आपका Scholarship वेरीफाई होगा कॉलेज से और आपको अमाउंट मिल जाएंगे। दोस्तों अमाउंट आपको बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये पर ईयर दिए जाते थे। परंतु दोस्तों आप देखिए यहाँ पे जो एनएसपी का जो ऑफिशियल पोर्टल है, यहाँ पे स्टेट स्कीम में आप जाइएगा तो यहाँ पे आपको बिहार का नाम कहीं अब नहीं दिखेगा। लेकिन पहले बिहार का भी नाम होता था, हम उस बिहार वाले पे क्लिक करके अपना Scholarship भरते थे, लेकिन अब नहीं है और यही Scholarship स्कैम हुआ है। दोस्तों यहाँ पे देखिए आप सब कुछ सही चल रहा था, सबको Scholarship मिल रहा था, लेकिन फिर एक शिक्षा विभाग में एक चोर आ गया। दोस्तों ये वही चोर था जो Scholarship स्कैम किया और बिहार के बच्चों को का जो Scholarship का पैसा था वो खुद अपने पॉकेट में रख लिया। दोस्तों और देखिए Scholarship का जो स्कैम था वो सबसे पहले आपको बता दें कि जब 2019 का सेशन था तो उस 2019 के सेशन में जब बच्चे यहाँ पे Scholarship का स्टेट स्कीम में जा कर के बिहार सेलेक्ट करके जब फॉर्म भर रहे थे तो वहाँ पे Scholarship स्कीम के जगह पे नो स्कीम शो कर रहा था। दोस्तों जब इसे फ़ोन किया गया, ऑफिशियल नंबर दिया रहता है कि आप यहाँ पे फ़ोन करके पूछ सकते हैं, तो जब यहाँ पूछा गया तो इन्होंने साफ साफ कह दिया कि हम मतलब Scholarship नहीं मिल रहा है, यानी कि कभी कोई उठाए ही नहीं, ना कोई कुछ बात करे, मतलब सब जैसे तैसे चल रहा था। और इसी बीच Scholarship स्कैम हुआ और किसी को मिला ही नहीं तब से अब आज तक, यानी 2019 में भी नहीं मिला, 2020 में भी नहीं मिला और 2021 ये ये भी मतलब कुछ दिन में लास्ट हो जाएगा, लेकिन अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई। दोस्तों उसके बाद आपको बता दें कि जो तकनीकी छात्र संगठन और Polytechnic छात्र संघ होते हैं वो बोलते हैं कि हम बच्चों का मुद्दा उठाते हैं, तो इन्होंने कोई मुद्दा नहीं उठाया, बस बताया कि Scholarship स्कैम हुआ है, स्कैम हुआ है, स्कैम हुआ है। लेकिन ना तो कभी इन्होंने कोई विद्रोह किया, ना कोई प्रोटेस्ट किया, बस ऐसे ही बता दिया कि Scholarship स्कैम हुआ है। दोस्तों, न इन्होंने सरकार से कोई बात किया, और देखिए आम स्टूडेंट चाहे तो जाकर के सरकार से तुरंत बात नहीं कर सकते, लेकिन ये संगठन है, संगठन के अध्यक्ष हैं, तो इनका तो हक बनता है कि हम जाकर के बात करें, लेकिन फिर भी कोई उपाय नहीं, मतलब ऐसे ही सब चल गया। दोस्तों उसके बाद स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट का क्या है, ये तो कुछ सपोर्ट करेंगे तो कुछ तो मतलब साइड रहेंगे कि मुझे ये सबसे कुछ लेना देना नहीं है। तो भाई ऐसे नहीं होता है, सबको जब आप मिलेगा तो लाभ तो आपको भी लेंगे, मतलब ऐसा तो नहीं है कि बोलोगे कि हम नहीं लेना है, तो वो Scholarship मिलेगा तो उनको भी चाहिए, लेकिन जब कुछ करने की बारी आए तो हम नहीं रहेंगे। तो ऐसे मतलब चलते चलते आज तक तो कुछ हुआ नहीं। लेकिन दोस्तों मैं बिहार के एक पत्रकार हैं शिवम प्रियदर्शी, जो हाजीपुर साइड के, मैं उनको धन्यवाद देना चाहूँगा। उन्होंने लगातार मेहनत करके एक जो एप्लीकेशन है वो बिहार के शिक्षा मंत्री को लिखा है। दोस्तों इस एप्लीकेशन में उन्होंने लिखा है बिहार राज्य के जितने भी छात्र हित को देखते हुए पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति, दोस्तों छात्रवृत्ति है वो Scholarship प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक होता है। तो प्री मैट्रिक यानी टेंथ और नाइन टेंथ वाले को तो वो हमेशा मिल रहा था, और जो पोस्ट मैट्रिक था वो टेंथ से ऊपर वाले, तो टेंथ से ऊपर वाले को नहीं मिल रहा था। तो उसी का जो सेशन है 2019-20 और 20-21 है, तो एनएसपी पोर्टल के माध्यम से आवेदन की कार्रवाई प्रारंभ करने के संबंध में इन्होंने एक लेटर लिखा। दोस्तों अभी इस लेटर में देखते हैं उन्होंने क्या क्या लिखा है। इस लेटर में देखिए यहाँ पे सबसे पहले लिखा गया है, उपरोक्त विषय के संदर्भ में निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि बिहार राज्य के पिछले वर्ष सत्र 2019-20 के पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए एनएसपी के पोर्टल पर आवेदन के लिए पोर्टल खोला गया था, लेकिन तकनीकी कारणों की वजह से बिहार के किसी भी छात्र छात्राएं का आवेदन नहीं हो पाया। इस संदर्भ में एनएसपी के आर्टिफिशियल संपर्क सूत्र पर भी संपर्क किए गए, लेकिन संपर्क नहीं हो पाया। दोस्तों उसके बाद में यहाँ पे बताया गया है कि बिहार के मतलब कहने का मतलब है कि ऑफिशियल नंबर तो जो दिया रहता है उस पर भी कांटेक्ट किया गया तो कोई मतलब फ़ोन उठाने वाला ही नहीं, कहीं लग नहीं रहा, तो उस स्थिति में किसी का तो आवेदन हुआ नहीं। बिहार के बहुत से छात्र छात्राएँ ऐसे हैं जिनका पढ़ाई के दौरान होने वाली आर्थिक व्यय की भरपाई छात्रवृत्ति से ही होती है, और जो बहुत सारे जो गरीब तबके के स्टूडेंट हैं उनका मतलब वो छात्रवृत्ति की राशि मिलती है तो उससे वो पढ़ पाते हैं। दोस्तों बहुत से छात्र छात्राओं का सत्र भी समाप्त होना हो रहा है और बहुत सारे का होने वाला है। मतलब जब जारी किया गया बिहार के शिक्षा मंत्री को के पास भेजा गया तो उन्होंने मतलब संज्ञान भी लिया और इसमें एक समीक्षा बैठक भी हुआ जिसमें बताया गया कि सत्रह बारह दो हज़ार बीस को प्रधान सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति यानी OBC, EBC, जेन और एससी एसटी के स्टूडेंट को जो भी प्रवेशोत्तर छात्रवृत्ति योजना था वो उसका कार्यान्वयन यानी 2019-20 से राज्य स्तर के वेब पोर्टल विकसित करने हेतु लाभुकों विकसित करते हुए लाभुकों के खाता में राशि हस्तांतरण करने के संबंध में आहूत समीक्षात्मक बैठक की कार्रवाई। यानी कि जो डीबीटी के थ्रू पोर्टल हो, होता है, यानी कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का, उसी के थ्रू डायरेक्ट बैंक अकाउंट में भेजने के लिए ये मतलब मीटिंग हुआ था। दोस्तों इस मीटिंग में देखिए यहाँ लिखा गया है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना एवं पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना का कार्यान्वयन 2019-20 से एनआईसी नई दिल्ली द्वारा संचालित एनएसपी 2.2.0 यानी 2.0 पोर्टल से के जगह पे बिहार सरकार द्वारा अनुमोदित एनआईसी पटना द्वारा संचालित ई लाभार्थी पोर्टल के मेगा सॉफ्ट के भरान के भांति राज्य स्तर के पोर्टल विकसित करते हुए लाभुकों के खाता में राशि हस्तांतरण करने की प्रक्रिया के संबंध में विस्तृत चर्चा हुई। दोस्तों कहने का मतलब है कि ये जो Scholarship अभी मिल रहा था N S P two point zero के पोर्टल से, तो वहाँ से ना मिल करके अब एन आई सी पटना के पोर्टल से एक नया पोर्टल विकसित होगा और उसी से ये Scholarship मिलेगा। यानी कि जब शिक्षा मंत्री संज्ञान लिए हैं तो वो बोले कि Scholarship स्टार्ट होगा। दोस्तों उसके बाद देखिए उस जब ये एप्लीकेशन गया मतलब शिक्षा मंत्री के पास, तो विभिन्न न्यूज़पेपर वाले हैं उन्होंने प्रिंट किया अपने अपने अनुसार, सारे खबर मतलब सारे न्यूज़पेपर में आया। दोस्तों आपको बता दें कि ऐसे मीडिया मतलब नहीं अभी नहीं मिल रहा है तो ये नहीं उठाने वाले हैं इस मुद्दा को, लेकिन जब कुछ करेंगे तो फिर ये अपने मतलब न्यूज़ में लाते हैं। तो मीडिया का तो यही काम जानते ही होंगे क्या रहता है। आप देखिए अब बात उठती है कि क्या फिर कब से ये री री स्टार्ट होगा, यानी N S P scholarship फिर से स्टार्ट होगा। तो हाँ, इसकी मतलब 99% संभावना है कि फिर से आपका Scholarship स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन कब से होगा तो आप जान लीजिए सरकारी काम है, इसका कोई देखने वाला नहीं होता, इसका कोई माँ बाप नहीं होता है। तो ये कब से करेगा ये इसकी मर्जी है। और आपको बता दें कि फॉर्म आपसे कैसे फिल होगा, तो फॉर्म आपको एन आई सी बिहार के पोर्टल ई लाभार्थी है उससे होगा। और दोस्तों इसमें कितने सेशन का अप्लाई होगा तो आपको बता दें 2019 से लेकर के अभी तक जितने सेशन आपके बीत चुके हैं सारे का एप्लीकेशन का फॉर्म है वो फिलअप एक ही साथ होगा अगर ये Scholarship रीस्टार्ट होती है तब। दोस्तों उसके बाद आप देखिए यहाँ पे जो लेटेस्ट न्यूज़ आई है, लेटेस्ट न्यूज़ लॉकडाउन के पहले का है। यहाँ पे बैठक हुई थी एनआईसी जो भी का डायरेक्टर हैं उन सबसे, आप देखिए जो भी सेवा में हैं सारे को लेटर लिखा गया था। और इसमें बताया गया अनुसूचित जाति और जनजाति तथा पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग प्रशिक्षकोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2019-20 के क्रियान्वयन हेतु वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से विचार विमर्श के संबंध में, यानी ये जो मीटिंग हुई थी और ये Scholarship स्टार्ट करने को लेकर के। तो दोस्तों एनआईसी पोर्टल पे Scholarship ये स्टार्ट होगा, लेकिन कब होगा इसकी अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आई है। ये लॉकडाउन के पहले की जो नोटिस है यानी ग्यारह दो दो हज़ार इक्कीस की, यानी ग्यारह फरवरी को, लेकिन उसके बाद लॉकडाउन लग गया तो ये मतलब मामला है वो ठंडी बस्ती में है और अभी तक कुछ इसके ऊपर आया नहीं है। लेकिन मुझे उम्मीद है बिहार के शिक्षा मंत्री अभी जिस तरह से टीचर सबको काउंसलिंग करवा रहे हैं, तो ये मतलब थोड़े एक्टिव मालूम पड़ते हैं, तो हो सकता है हम लोग के लिए भी कुछ ना कुछ ये करें और ये Scholarship को जल्द से रीस्टार्ट करें दोस्तों। और रीस्टार्ट हो जाएगा तो मतलब सारे स्टूडेंट को इस फॉर्म को भर सकते हैं, उनका डिटेल्स मतलब जैसे ही कोई अपडेट आएगा तो मैं ज़रूर आपके लिए लेकर आऊँगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे और अपने दोस्तों में शेयर करें।